सर्वप्रथम मैं कुछ बात कहना चाहूँगा, कुछ मीठे कुछ तीखे, कुछ प्रहार कुछ संहार, सब कुछ रहेगा। और जो कुछ कटु लगे उसके लिए मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, और जो मुझे कुछ पूछना चाहे मैं उसका देने, उत्तर देने के लिए तैयार हूँ। मैं वही कहता हूँ जो जानता हूँ, मैं वही बोलता हूँ जो बातें सच बैठे, बने बुनाए बातें मेरे से नहीं होती। आडंबर, चमत्कार और पाखंडवाद बात मेरे से नहीं होती। आज से 625 वर्ष पूर्व सदगुरु कबीर साहेब ने जो बातें कही, आज उसको वैज्ञानिक रिसर्च सेंटर में रिसर्च कर रहे हैं। सदगुरु कबीर साहेब एक ऐसे महान हुए जो कि अपने अनुसंधान से, अपने आत्मचिंतन से इतना रिसर्च किया, इतना खोज किया, जिसको आज 625 वर्ष बाद सब वैज्ञानिक आज उस चीज़ को कहते हैं, हाँ सदगुरु कबीर साहब सही कहे हैं। जिसको बिना टेक्नोलॉजी, बिना विज्ञान के आविष्कार के बाद भी सदगुरु कबीर का आविष्कार है, जिन्होंने साबित करके उस समय बता दिया था। लेकिन विडंबना ये हो जाती है कि जिस बात को सदगुरु कबीर साहेब कहे, उन बातों को ही कुछ लोगों ने काटने का प्रयास किया। विडंबना ये हो जाती है, जिसको गिराना होता है उसी को उठाया जाता है। फिर से सुने इस बात को, किसी को गिराना होता है उसी को ऊपर हाइट में ले जाया जाता होता है, ले जाना पड़ता है, और जिसको गिराने की जरूरत नहीं उसको ऊपर ले जाने की जरूरत ही नहीं है। लेकिन कोई किसी को गिरा नहीं पाता है। हम अपने जीवन को छीछा लेदर कर देते हैं। कुछ लोगों ने कबीर साहब को, मैं क्षमा चाहता हूं पर भी मैं कहना चाहूंगा, अवतारवाद सिद्ध किया। कुछ लोगों ने कहा कबीर साहब आकाश मार्ग से आए, आज तक बिना माँ बाप के एक मक्खी पैदा नहीं हुए तो सदगुरु कबीर साहब कैसे पैदा हो जाएंगे? ये आडंबर नहीं होना चाहिए। सदगुरु कबीर का मूल बीजक है, सिर्फ ओनली मूल बीजक है, जिसमें ज्ञान का भंडार है। उन्होंने कहीं पर नहीं कहा कि मैं आकाश मार्ग से आया हूं, कमल फूल में प्रकट हुआ हूँ। उनका ज्ञान उसको लिखने वालों ने कुछ शब्दों को बदल करके लिखा, लेकिन उसका ज्ञान श्रेष्ठ ज्ञान है। उनके ज्ञान के सामने सारे लोगों का ज्ञान फीका पड़ जाता है। मैं और कुछ कहना चाहूँगा कि सदगुरु कबीर साहब कहाँ जन्मे, उनके माता-पिता कौन थे, ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, पर भी आप लोगों के पास मैं बताने का प्रयास किया। सदगुरु कबीर साहब के माता-पिता का पता नहीं चलता है। कुछ कबीरपंथी मानते हैं कि सदगुरु कबीर साहब आकाश मार्ग से लहर ताला तालाब में कमल फूल में प्रकट हुए, लेकिन सता सता एकदम सत्य है कि एकदम झूठ और गलत है। मैं क्षमा चाहता हूँ, आप लोग इस पर शोध करिएगा। बनी बुनाई और किसी के कहे शब्दों पर मत जाइएगा। पूजा और पाठ के चक्कर में लोगों ने कुछ के कुछ बोल दिया, उस चक्कर में मत जाइएगा। साफ ज्ञान हो, जिसमें चमत्कार ना हो, जिसमें पाखंड ना हो, जिसमें कर्म कांड ना हो, इन बातों को आप मानिए। और सदगुरु कबीर साहेब डंका पीटते रहे, ब्राह्मणों के नगरी में डंका पीटते रहे, कभी डरे नहीं वो, कभी नहीं डरे, मौत से डर नहीं था। उन्होंने कहा, जही मरने से जग डरे मेरो मन आनंद, कब मरी हूँ कब पाई हूँ पूर्ण परमानंद। जिस सदगुरु कबीर साहब ने चमत्कार और आडंबर को किराने करने का प्रयास किया, उसी सदगुरु कबीर को लोगों ने चमत्कार और आडंबर से घोषित कर दिया। मैं एक चीज बताऊं आपको, आज से ढाई हजार वर्ष पूर्व भगवान बुद्ध भारत देश में हुआ है। इस भारत देश को बहुत गहरी चिंतन है ये, इसको समझना चाहिए सबको। इस भारत देश को धर्म प्रधान देश सिर्फ इसलिए कहा जाता है भगवान बुद्ध की वजह से। लेकिन दुर्भाग्य कहा जाए या सौभाग्य कहा जाए, जब भगवान बुद्ध थे तो भगवान बुद्ध के सामने साथ साथ में हजारों भिक्षु पीछे पीछे चलते थे, हजारों भिक्षु, एक जनसैलाब था भिक्षुओं का। भगवान बुद्ध के मानने वाले जिधर जाओ उधर बौद्धिस्ट ही मिलते थे। लेकिन भगवान बुद्ध के जाने के बाद भगवान बुद्ध का त्याग, साधना, तपस्या, वैराग्य, विनम्रता, सहजता, सरलता, ये सब किनारे हो गया। देखिए, भगवान बुद्ध के जाने के बाद में उनका त्याग, तपस्या, साधना, वैराग्य, सरल सहजता, ये सब किनारे हो गया। बौद्धिस्टों ने क्या किया, सिर्फ राजाओं से, महाराजाओं से पैसा ऐंठते और सिर्फ मूर्तियां बनाते थे, सिर्फ मूर्तियां, भगवान बुद्ध की मूर्तियां स्थापित करना शुरू कर दिए। इसलिए आज भी कहीं खुदाई होती है तो भगवान बुद्ध की इमारतें मिलती है, क्योंकि भगवान बुद्ध के अनुयायी इतने बढ़ चुके थे, जिधर जाते उधर भगवान बुद्ध के अनुयायी थे।
लेकिन उनका त्याग और साधना और तपस्या, ध्यान, वैराग्य सब किनारे होता चला गया। भिक्षु लोग खाने पीने में भी संयम नहीं रह गया, जीवन में अंडा, मांस, मछली सब चलता रहा। और आज भी भिक्षु मांस मछली खाते हैं, आज भी भिक्षु खाते हैं मांस मछली। भगवान बुद्ध के जीवन में वैसा नहीं रहा, लेकिन उनके जाने के बाद में उनका सब कुछ खत्म। और उसी का परिणाम हुआ कि आगे चल करके एक परंपरा आया, अच्छे श्रेष्ठ लोगों की परंपरा आया। उन्होंने देखा कि भगवान बुद्ध की ध्यान साधना वैराग्य की चर्चा खत्म हो गई है। अब अब क्या चलती है, सिर्फ मूर्तियां स्थापित होती है और खाना पीना सब चलता है, कोई जीवन में संयम और साधना ही नहीं है। धीरे धीरे बौद्धिस्ट कम होते चले गए और आज भारत देश की स्थिति ये है कि बौद्धिस्ट लुप्त हो गए, एकदम जीरो है, कोई कोई जगह बौद्धिस्ट मिलते हैं। ठीक ऐसे ही जब सदगुरु कबीर साहब हुए तो कबीर साहब के साथ में काफ़ी लोग चले और कबीर साहब के मानने वाले, सदगुरु कबीर साहब के मानने वाले अन्यायी काफ़ी हुए और सदगुरु कबीर ने जिन चीज़ों को कहा उसको लोग मानते रहे। लेकिन बाद में थोड़ा कर्मकांड बढ़ता गया, बढ़ता गया और आज दोनों चल रहा है, कर्मकांड भी चल रहा है, ज्ञान कांड भी चल रहा है। जिसको जो मानना है वो मानते हैं, जिसको जो अच्छा लगता है वो करते हैं। इसलिए सदगुरु कबीर साहब का मूल बात यह है कि जिस किसी भी महापुरुष को नीचे साबित करने के लिए उसको छेछा लेदर बनाया जाता है। भगवान बुद्ध को छीछा लेदर बनाने का प्रयास किया गया और भगवान बौद्धिस्ट को ब-, मानने वाले, बुद्ध को मानने वाले लुप्त हो गए। सदगुरु कबीर के विचारों को जनसैलाब में फैलाना चाहिए। सदगुरु कबीर का विचार एकदम स्वच्छ और निर्मल और कर्मकांड और पाखंड से हटकर के विचार है, जिसमें आदमी के जीवन के तकदीर ही बदल जाएंगे यदि कोई चिंतन कर ले कबीर वाणी को। तो सदगुरु कबीर साहब वो महापुरुष हैं। कबीरपंथी कौन? कबीरपंथी कौन? कुछ लोग कहते हैं कबीरपंथी वो है जो उपवास रहता हो पूर्णिमा के दिन। कुछ लोग कहते हैं कबीर साहब के नाम पर हवन तर्पण करता हो। कुछ लोग कहते हैं कबीर साहब की उपासना करता हो। कुछ लोग कहते हैं जो कबीर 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 का तंत्र मंत्र करता हो, कबीर के नाम से यज्ञ चौका आरती करता हो, वो कबीरपंथी है। मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, कोई कबीर पंथ को जानता हो या ना जानता हो, हर व्यक्ति कबीरपंथी है जो दया, क्षमा, संतोष, धीरज, शील, विचार इसको रखता हो। हर व्यक्ति कबीरपंथी है जो कर्मकांड और पाखंड से बचा करके रखा हो। हर व्यक्ति कबीरपंथी है जो चमत्कार आडंबर से अपने जीवन को एकदम निर्लेप रखा हो। हर व्यक्ति कबीरपंथी है। और यहाँ बैठे सब कबीरपंथी हैं।
मैं आप लोगों से एक प्रश्न करना चाहूँगा, क्या हम सब कबीरपंथी हैं? बोलिए सदगुरुदेव की। लगता है बोल रहा हूँ थोड़ा समझ में नहीं आ रहा है, ध्यान इधर उधर चला जा रहा है लोगों का। मैं ये प्रश्न किया, क्या हम सब कबीरपंथी हैं? अपने आप से उत्तर आता है, हाँ हम कबीरपंथी हैं। KABIR पंथ में कहाँ पर लिखा है कि जो गले में ताबीज पहनता हो, पैरों में काला धागा बांधता हो, अपने घर में नारियल बांधता हो, अपने घर में हवन तर्पण करता हो, KABIR पंथ में कहाँ पर लिखा है कि गुटखा, बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, अंडा, मांस, मछली, शराब चलता है? लेकिन KABIR पंथी में चल रहा है। अब ये सिर्फ KABIR पंथ की चर्चा कर रहा हूँ। हर पंथ आज भ्रष्ट होता चला जा रहा है। अच्छे अच्छे KABIR पंथी, अच्छे अच्छे राधा स्वामी, अच्छे अच्छे गायत्री मानने वाले, अच्छे अच्छे भक्त लोग अपने जीवन को नरक बनाते चले जा रहे हैं। यदि आज सदगुरु आ जाए तो सदगुरु हम सबको लताड़ेंगे, छोड़ेंगे नहीं। KABIR पंथ का हम लेगल, लेवल लगाते हैं, मुंह में गुटखा नहीं छूटता है, KABIR पंथ का लेवल है। मुंह से गालियां नहीं छूटती है, KABIR पंथ का लेबल है। पैर में काला धागा बंधा है, वो मान्यताएं नहीं गई हैं, KABIR पंथ का लेबल है। गले में काले ताबीज है, वो मान्यताएं नहीं गई हैं, KABIR पंथ का लेबल है। कौन से KABIR पंथी हैं हम? कहां पर सदगुरु KABIR का विचार ऐसे आए हैं? मैं आप सबको एकदम निष्पक्ष ज्ञान, जिसमें कर्म कांड और पाखंड और आडंबर नहीं, उन चीजों को मैं आपको बताना चाह रहा हूं। मैं हो सकता है आप मेरे बातें को कटु लगे, कोई बात नहीं, इस साल बुलाएंगे, अगले साल नहीं बुलाएंगे, कोई बात नहीं, उसकी परवाह नहीं हमको। हम अपना ज्ञान, सही ज्ञान जो सदगुरु KABIR से हमको मिला है, वो बातें जनसैलाब में हम रखते हैं। हमको तो इतना आप लोग देते हैं, मैं बताऊं, हम कहीं ना जाए, कहीं ना जाए तो भी हमको आश्रम में बैठे बैठे पेट रोजी मिलेगा, आश्रम में रहने की व्यवस्था, कपड़े लत्ते, गाड़ी घोड़ा सब कुछ मिलता है। आप लोगों ही ने दिया है। लेकिन हमारा कर्तव्य बनता है, यदि हम त्याग के मार्ग पर चलते हैं, संन्यास के मार्ग पर चलते हैं, सदगुरु KABIR के अनुयायी है, तो कर्म कांड और पाखंड में पड़े लोगों को उनसे हटाने का प्रयास करना। और आप सबसे निवेदन करना चाह रहा हूँ, आप अच्छे सदगुरु KABIR साहब के अनुयायी है और बड़े डंके के साथ में, बड़े ही गर्व के साथ में कहते हैं कि हम KABIR पंथी है। लोग KABIR पंथ का नाम सुनते ही एक झलक दौड़ जाता है कि KABIR पंथी भगवान नहीं मानते। उनके चेहरे पर एक नया नजर दौड़ जाता है, उनके दिमाग में, दिल मस्तिष्क में एक बात गूंज जाती है, कौन KABIR पंथी है, अरे ये लोग तो भगवान नहीं मानते हैं, तुरंत आ जाता है।
मैं लोगों से प्रश्न किया करता हूँ, कैसे कह दिए कबीरपंथी भगवान नहीं मानते? मैं लोगों से कहा करता हूँ, क्या कबीरपंथी माँ को माँ, पिता को पिता, पुत्र को पुत्र, भाई को भाई, पति को पति, पत्नी को पत्नी, बच्चे को बच्चे, गाड़ी को गाड़ी, मकान को मकान, धान को धान, अन्न को अन्न, सब्जी को सब्जी, पत्थर को पत्थर, कागज को कागज, माइक को माइक, गाड़ी को गाड़ी, मोबाइल को मोबाइल, मोबाइल नहीं मानता? कबीरपंथी पानी को पानी, हवा को हवा, आकाश को आकाश, जल को जल नहीं मानता? लोग कहते हैं मानते हैं, फिर कहते हैं कबीरपंथी भगवान नहीं मानते। तो कैसे कह दिए भगवान? किसको माने भगवान? लोगों के पास इसका कोई उत्तर नहीं है। लोगों को पूछा जाता है कि भगवान किसको माने, तो लोगों के पास इसका कोई उत्तर नहीं। यदि उसको हम भगवान मान ले, गोबर को भगवान मान ले, तब कहेंगे कबीरपंथी भगवान मानते हैं। मिट्टी और पत्थर को भगवान मान ले, तब कहेंगे कबीरपंथी भगवान मानते हैं। कागज के चित्र को भगवान मान ले, तब लोग कहेंगे कबीरपंथी भगवान मानते हैं। कबीरपंथी भगवान मानते हैं। और सबसे अच्छे लोग वो हैं जो KABIR साहब को जानता हो या ना जानता हो, जो इंसान को भगवान मानता है, उससे बढ़कर के कबीरपंथी कोई नहीं है। KABIR साहब को जानता हो या ना जानता हो, यदि वो इंसान को भगवान मानता है, मानव को भगवान मानता है, माता पिता को, संत गुरुजनों को, डॉक्टर को, अतिथि को भगवान मानता है, उससे बढ़कर के कबीरपंथी कोई नहीं हो सकता है। यही हमारे समाज के उद्धारक है, बाकी कोई समाज के उद्धारक नहीं है। क्यों? आज से तीन साल पहले कोरोना महामारी आई थी, सारे भगवान के दरवाजे बंद हो गए थे। कहाँ चले गए थे भगवान? तिरुपति बालाजी मंदिर जैसे बड़े बड़े मंदिर के भग दरवाजे बंद कर दिए गए थे, सारे आना जाना बंद, सारे दर्शन बंद, सब पे भगवान का दरवाजा बंद पड़ गया था। कोई बुरा नहीं है, श्रद्धा बुरा नहीं है, श्रद्धा बुरा नहीं है। मैं एक चीज और बताना चाहूंगा, किसी भी मंदिर और धर्म स्थल की स्थापना इसलिए किया जाता है, ये मूल चीज है। किसी भी धर्म स्थल और मंदिर की स्थापना इसलिए किया जाता है आदमी ताकि उस माध्यम से आत्मा चेतन तक जुड़े, उस माध्यम से अपने आप से परिचय करे, इसलिए मंदिर का स्थापना किया जाता है। एक आदमी शराब भट्टी में जाता है, एक आदमी मंदिर में जाता है, परिणाम दोनों का अलग आता है, समय उतना ही लगता है। एक आदमी यहां से एक किलोमीटर शराब भट्टी में गया, एक आदमी यहां से एक किलोमीटर मंदिर के पास गया, मंदिर में जा करके हाथ जोड़ता है, प्रार्थना करता है और सुकून महसूस करता है। उनकी मन की श्रद्धा है, एकदम बुरा नहीं है, अच्छा है। किससे अच्छा है? किनसे अच्छा है? एक शराबी से, एक जुआड़ी से, एक कबाड़ी से, जो गलत चीज़ों का सेवन करता है, गलत खाता पीता है, गलत बोलता है, गलत चर्चा करता है, ताश खेलता है, बीड़ी सिगरेट पीता है, उनसे अच्छा कम से कम एक आदमी मंदिर बन गया, वहां जाकर के तो हाथ जोड़ रहा है, तब मंदिर की स्थापना सार्थकता हो जाती है। वो मंदिर में जाकर के उस बैठे भगवान, उस बैठे पत्थर की मूर्ति ही है, लेकिन वो मूर्ति से, चित्र से उनके चरित्र तक पहुंच जाता है, उनके जीवन का तकदीर बदल जाता है, उनके जीवन के सारे कलुष खत्म हो जाते हैं, वो जीवन में परम ऊंचाई को प्राप्त कर लेता है। कोई आदमी यहाँ आकर के KABIR साहब के मूर्ति के पास जाकर के हाथ जोड़ करके कहता है, KABIR साहब की मूर्ति आशीर्वाद नहीं देगा। मैं क्षमा चाहता हूँ, सत्य चीज कहना चाह रहा हूँ आपके पास, लेकिन यहाँ आ करके जैसे ही सीढ़ी पर पग रखेगा वैसे उनके मन में एक नया छाप बन जाएगा। मैं KABIR साहब के मंदिर पे जा रहा हूँ, एक नया छाप, एक नया दृश्य, एक नया चिंतन, एक नया धारा अंदर बहने के प्रवाह शुरू हो जाएगी, एक नया स्रोत का धारा अपने अंदर बहना शुरू हो जाएगा। वो गुटखा खाता रहेगा, वो गुटखा पहले थूक करके सीढ़ी में प्रवेश करेगा, शराब पीता रहेगा अंदर प्रवेश नहीं करेगा, चप्पल पहना रहेगा तो चप्पल निकाल के प्रवेश करेगा, गाली देता रहेगा तो मुंह बंद करके अंदर जाएगा और हाथ जोड़ करके खड़ा हो जाएगा। जैसे ही प्रवेश करेगा वैसे उनके विचार बदलने शुरू हो जाएंगे। सार्थकता किसमें है? गलत चीज़ों से बचे, ये मंदिर की सार्थकता, इसीलिए स्थापना किया जाता है। लेकिन कोई कहे कि सब कुछ हमारा नैया पार भगवान कर दे, तो मैं सच बताऊं, आपके नैया पार इस दुनिया में, इस पूरे ब्रह्मांड में कोई आपके नैया पार करने वाला नहीं है। आपके नैया आपको ही पार करना है, आपको अपने जीवन को खुद को संवारना है, अपने जीवन को खुद को सजाना है। आपको अपने जीवन से बेहतर, आपको आपसे बेहतर इस दुनिया में कोई नहीं बना सकता है। आपके सब पैर खींचने वाले हैं दुनिया में, पैर खींचने वाले हैं। आपके बारे में कुछ चर्चाएं हो जाती है, लोग हंसना शुरू कर देते हैं, उनके यहाँ ऐसा हो गया। इसलिए आपको अपना ही जीवन संवारना है। मंदिर की सार्थकता है कि उसमें जा करके चित्र की पूजा करते करते उनके चरित्र तक पहुंचना, चाहे श्री राम मंदिर हो, चाहे हनुमान मंदिर हो, चाहे सदगुरु KABIR का मंदिर हो, चाहे बुद्ध का, चाहे ईसा का, चाहे मोहम्मद का। लेकिन मंदिर के नाम पर बहुत ज़्यादा कोई कर्म कांड शुरू हो गया, पूजा, यज्ञ, हवन, तर्पण रात दिन उसमें झोंका जा रहा है और जीवन की सार्थकता की बातें नहीं चलती है, जीवन परिवर्तन के कोई विचार नहीं चल रहे हैं, सिर्फ पूजा और पाठ चल रहा है। जीवन से एक गुटखा और तंबाकू भी नहीं छूट रहा है, जीवन से शराब नहीं छूट रहा है, जीवन में गाली गलौज नहीं छूट रहा है, जीवन में एक गुड़ाखू है वो नहीं छूट रहा है, आपस में भाई भाई में लड़ाइयाँ चल रही है, देरान जेठान में लड़ाइयाँ चल रही है, सास और बहू में लड़ाई चल रही है। कोई भगवान हमारा नैया पार नहीं कर, नहीं कर पाएगा। आपको करना है, आपको करना है। इसलिए इस मंदिर की सार्थकता ये होगी कि आप इस मंदिर बनाए हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद है। और ख़ास करके श्री भिखमंगा राम साहू के मन में एक कल्पना था कि मैं एक मंदिर का निर्माण करूं, और उनके तीनों बच्चों ने सहयोग किया साथ साथ रह करके और उनका साथ दिया। इसीलिए आज उसी के बदौलत हम सब इकट्ठा हुए हैं, हम सब इकट्ठा हुए हैं उसी के बदौलत। और आज ज्ञान चर्चाएं हो रही हैं। शायद उनके मन में ही स्थापना, मन में मंदिर नहीं बनता तो ये चित्र में मंदिर नहीं आता, और चित्र में मंदिर नहीं आता तो हम सब इकट्ठा भी नहीं होते। ये मन में कल्पना हुआ, मन में विचार पैदा हुआ, मन में आने के बाद में एक साकार रूप में हुआ, साकार रूप में आने के बाद में हम सभा बैठे हैं। इसलिए मंदिर की सार्थकता जीवन में बदल, जीवन को बदलने में है। मैं कह रहा था कबीरपंथी भगवान नहीं मानते लोग कहते हैं। मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा, कटु है लेकिन कह देता हूँ। सदगुरु कबीर की बातें कहने से पहले लोग कहते हैं, सदगुरु कबीर ने कहा है, पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजू पहाड़, ताते तो चक्की भली पीस खायो संसार। लोग उदाहरण देते हैं, सदगुरु कबीर के मानने वाले कहते हैं कि हम कबीर भगवान नहीं मानते तो सदगुरु कबीर साहेब तो भगवान नहीं मानते तो लोग कबीर साहब की पूजा क्यों करते हैं? उनका कहना एकदम सार्थक है। लेकिन मैं एक चीज कहना चाह रहा हूं कि कोई भी यदि भगवान मानता है और कोई पूजा करता है, कृष्ण की, बुद्ध की, महावीर की, ईसा की, मोहम्मद की, राम की, सदगुरु कबीर की, किसी की भी पूजा करता है, तो उनकी पूजा करना की सार्थकता यह है कि जीवन बदलना चाहिए, जीवन बदलना चाहिए। सदगुरु कबीर साहब ने इतना कठोर शब्दों में कहा, पर भी हमारी श्रद्धा है, हमने बनाया मूर्ति और भग मंदिर बनाए और पूजा कर रहे हैं, तो हमारी श्रद्धा की सार्थकता ये होगी कि हम उस दिशा में आगे बढ़े, उस दिशा में आगे बढ़े और हमारे परिवार में ऐसा संयोजन हो, परिवार में ऐसा विचार हो, परिवार में हर व्यक्ति में एक कहना चाहिए प्राण ऊर्जा खिलना चाहिए और पूरे परिवार में किसी के जीवन में दुर्व्यसन ना हो, किसी के जीवन में गाली गलौज निंदा चुगली ना हो, पूरे परिवार ही नहीं पूरे समाज में एक ऐसा सैलाब बनना चाहिए, ऐसे वार्ताएं होना चाहिए। मंदिर की सार्थकता तब है। आप सत्संग सुन रहे हैं, सत्संग सुनने की सार्थकता तब है, यहाँ से जाने के बाद में आपके जीवन से विचार बदलना चाहिए, आपके जीवन से कटुता कम होनी चाहिए, आपके मन में एक निर्मल वाणी का धारा प्रवाहित होना चाहिए, आपके मन में एक नया चिंतन धारा प्रवाहित होना चाहिए। अब मुझे जीवन को बेहतरीन ढंग से जीना है, अब मुझे शिकायत भरी जिंदगी नहीं जीना है।
अब मुझे गाली गलौज निंदा चुगली वाला जीवन नहीं जीना है, मुझे सुंदर जीवन का निर्माण करना है। मैंने एक ऐसे विचारधारा को अपने जीवन में स्थान दिया है जिस विचारधारा में निंदा और चुगली नहीं है, राग और द्वेष नहीं है, कला और कल्पना नहीं है, मेरे और तेरे की लड़ाइयाँ नहीं हैं। अब अपने आप से पूछे कितने लोग कबीरपंथी हैं इतने कसौटी के बाद, कितनी कसौटी, अभी तक मैं कसौटी ही बताता रहा। बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, गुटखा, अंडा, मांस, मछली, शराब, गाली, निंदा, चुगली, झिंड, झूठ, गाली, निंदा, चुगली, झूठ, ये सारे चीज ना हो, वो कबीरपंथी है, वो कबीरपंथी है। चाहे वो KABIR पंथ, KABIR साहब को जानता हो या न जानता हो, लेकिन सच में वो कबीरपंथी है। और मैं आप सबसे निवेदन करना चाहूँगा कि आप सब कबीरपंथी है और एक सच्चे कबीरपंथी बने, KABIR साहब की बातों को जीवन में आचरित करें, कर्मों की सुधार करें, कर्मों को सुधार करें। जितने कर्मों को आप सुधारेंगे उतने ही अच्छे व्यक्ति बनते चले जाएंगे। सदगुरु कबीर साहब कहते हैं, कर्म कमाई आपने निष्फल कभी न जाए, बोया पेड़ बबूल का आम कहाँ से खाए। सदगुरु कबीर साहब कहते हैं यदि आप अच्छा कर्म करते हैं वो निष्फल कभी नहीं जाएगा। यदि आप अपने जीवन में बबूल का पेड़ बोए हैं तो आपको आम नहीं मिलने वाला है। हम सब क्या फल चाहते हैं? हम सब के सब आम का फल चाहते हैं, लेकिन जीवन में बबूल का पेड़ बोते हैं। कौन सा बबूल का कौन सा बबूल का पेड़ बो रहे हैं? आपस का जो वैर है ना, वही बबूल है। हम जो एक नियम है, गणित है, हम जो दूसरे के जीवन में बोते हैं अपने जीवन में वह काटते हैं। बहुत अच्छा सूत्र है। दूसरे के जीवन में करुणा का बीज रोपित करते हैं, अपने जीवन में करुणा का फसल काटते हैं। आप अपने खेत में यदि धान का बीज बोते हैं तो अपने खेत से धान का बीज फसल काटते हैं। लेकिन इस जीवन का क्या है उदाहरण? जीवन का नियम ये है, जो दूसरों के जीवन में बोते हैं, अपने जीवन में नहीं। जो दूसरे के जीवन में बोते हैं, करुणा का, दया का, क्षमा का, संतोष का, प्रेम का यदि बीज दूसरे के जीवन में बोते हैं तो अपने जीवन में करुणा का, दया का, क्षमा का, संतोष का फसल आप काटते हैं। दूसरे के जीवन में घृणा का बीज बोते हैं, भाई के जीवन में, देरान के जीवन में, जेठान के जीवन में, सास के, ससुर के, बच्चे के जीवन में यदि आप करुणा का बीज बोते हैं तो आप अपने जीवन में वही करुणा का फसल काटेंगे। आप कौन सा बीज बोया है? अब लोग कहते हैं महाराज जी, साहेब जी, आज तक हमको दुख क्यों मिल रहा है? आपने बीज ही वही लगाया है।
आपने बीज ही वही रोपा है। कौन सा बीज रोपा है? दुख का बीज रोपा है। आप कब कब किसको सम्मान दिए हैं? लोग कहते हैं महाराज जी हमको कोई सम्मान नहीं देते, हमारे बच्चे हमको सम्मान नहीं देते, हमारे पति हमको सम्मान नहीं देते, हमारे भाई, हमारे देरान, हमारे जेठान हमको सम्मान नहीं देते। आपने कब सम्मान का बीज बोया है? आप अपने बच्चे को कितना सम्मान दिए हैं? आप अपने पति को कितना सम्मान दिए हैं? पत्नी को कितना सम्मान दिए हैं? चलो माँ बाप को कितना सम्मान दिए हैं? हमने तो सम्मान का बीज ही नहीं बोया है, तो सम्मान का फसल कहाँ से काटेंगे? अब महसूस करिए कि हमने कितना फसल बोया है। सम्मान का फसल बोना शुरू करिए, प्रेम का फसल बोना शुरू करिए, करुणा का फसल बोना शुरू करिए, आपके जीवन में मिलेगा। सदगुरु कबीर साहब का विचार यही है। इसलिए कर्म कमाई आपने निष्फल कभी न जाए। आप जो कर्म करोगे वो निष्फल कभी नहीं जाएगा। यदि आप बबूल का पेड़ बोओगे तो आम का फल नहीं मिलने वाला है। यदि आपने अभी धान का फसल बोया है तो धान का बीज रोपित किया है तो धान का फसल आप काटेंगे। यदि आपने गेहूं का बीज रोपा है तो गेहूं का फसल आप काटेंगे। आपको फसल पसंद नहीं है, आपको फसल पसंद नहीं है तो आप खेत नहीं बदलते हैं, पानी नहीं बदलते, घा-, खाद नहीं बदलते, क्या बदलते हैं? बीज बदल देते हैं। बीज बदलते हैं, फसल बदल जाता है। आपने एक धान बोया, पैदावारी कम हुई तो आपने क्या किया? एक उत्तम किस्म के बीज को रोपित किया, उत्तम किस्म के बीज को रोपित किया, उसका परिणाम क्या आया? अच्छा फसल आपने काटा। आपके जीवन में अब तक, आपके जीवन में अब तक अच्छा फसल नहीं काटे हैं आपने। कौन सा अच्छा फसल? करुणा का, प्रेम का, दया का, क्षमा का, संतोष का। तो आपको करना क्या है अब? आप वही बीज रोपना शुरू कर दीजिए। यहां से इतना ही बदल करके जाइए आप। अब मुझे इस वाणी से कभी कटुता नहीं बोलना है, अब मुझे आज से कभी किसी के लिए क्रोध नहीं करना है। आपका सत्संग, आपका सत्संग कराना सार्थक हो जाएगा। आज से मुझे क्रोध नहीं करना है। सबसे बड़ा उपवास यही है। आप पूर्णिमा के दिन उपवास रहे या मत रहे, आपकी मर्जी, लेकिन सबसे बड़ा उपवास होगा बुरे विचारों का उपवास कर लीजिए। आज से मैं क्रोध नहीं करूंगा, आज से मैं झूठ नहीं बोलूंगा, आज से मैं गाली निंदा चुगली नहीं करूंगा, आज से मैं प्रेम करना शुरू करता हूं। इससे बढ़कर के उपवास नहीं होगा। एक आदमी उपवास रहता था, हर पूर्णिमा के उपवास रहता था। कोई भी जाते तो कहते साहब जी आज मैं उपवास हूँ। अच्छा कब से रहते हो? साहब जी मैं 40 साल से उपवास रह रहा हूँ। बहुत बढ़िया, मुंह रंगा रंगा है। अच्छा ये मुंह क्यों रंगा है? वो साहब कभी कभी गुटखा खा लेता हूँ। अच्छा आज गुटखा खाए हो कि नहीं खाए हो? साहब उसके बिना कैसे चलेगा, तुम पेट भर खा लेते वो चलता, लेकिन गुटखा का उपवास रह जाते वही सार्थक था। कैसे रमेश भाई, सिग्नल है भाई हमारा है। इसलिए उपवास रहना है तो बुरे विचारों का उपवास रहिए, आपके बच्चे आपसे प्रेम करना सीख जाएंगे। बुरे विचारों का उपवास रहिए, क्रोध का उपवास करिए, निंदा और झूठ का उपवास करिए, आपके बच्चे, आपके बहू, आपके बेटे, आपके ननंद, आपके भौज आपसे प्रेम करना सीख जाएंगे और प्रेम के सूत्र में आपका घर बंध जाएगा। और प्रेम के सूत्र, अब प्रेम इतना विशाल शब्द है, प्रेम के बारे में चर्चा करें तो महीनों निकल जाएगा। प्रेम के बारे में, प्रेम के प्रेम के बारे में थोड़े शब्दों में मैं कहूं, मैं प्रेम में इतनी शक्ति और इतनी ताकत है, यदि प्रेम है तो घर घर है और प्रेम नहीं तो घर शमशान गृह है। प्रेम है तो गांव गांव है, प्रेम है तो समाज समाज है, प्रेम है तो देश देश है और राष्ट्र राष्ट्र है। और प्रेम ना हो तो घर टूटने में समय नहीं लगता, प्रेम ना हो तो समाज बिखरने में समय नहीं लगता, प्रेम ना हो तो गांव और देश और राष्ट्र टूटने में, बर्बाद होने में समय नहीं लगता। प्रेम ना हो तो सब खंजर बन जाता है, खंडर हो जाता है प्रेम के अभाव में। और आप सब प्रेम के कंजूस है, सबके सब कंजूस है प्रेम के। ये क्यों कह रहा हूं? आप महसूस करिए, प्रेम करना आता है आपको? नहीं आता है। बता रहा हूं कैसे आप महसूस करिएगा। फिर आप देखेंगे जब किसी खेत में, किसी खेत में कोई फसल लगा हो और फसल लगा हो, फसल हरा हरा तब तक दिखाई देता है जब तक उसमें प्रेम रूपी पानी पड़ता है, तब तक फसल हरे हरे दिखाई देते हैं। जैसे जैसे पानी सूखता जाता है वैसे वैसे पेड़ कुमलाते चले जाते हैं और पानी पूर्ण रूप से सूख जाता है तो पेड़ सूख करके मर जाते हैं, मुरझा जाते हैं, पेड़ का अस्तित्व खत्म हो जाता है। ठीक ऐसे ही हर घर के हर सदस्य एक पेड़ रूप पेड़ है और उसमें प्रेम, यदि प्रेम है, प्रेम सींचा जा रहा है, प्रेम है तो वह घर, हर घर के सदस्य सदस्य मिल करके एक घर बनता है, एक परिवार बनता है। और प्रेम सूखना शुरू होता है तो वह घर और परिवार टूट करके बिखर जाता है। घर और परिवार घर परिवार नहीं लगते और अपना ही पिता, अपने ही माँ, अपने ही माँ और पिता नहीं लगते, दुश्मन लगते, अपने भाई दुश्मन लगते, अपने देरान और जेठान दुश्मन लगते, अपने ही बच्चे पराये लगने लगते हैं। अब पड़ोसी के तो बात ही छोड़ दीजिए, प्रेम सूखता है तब।
और प्रेम है तब तक सब अपने लगते हैं, प्रेम है तब तक सब अपने लगते हैं। और प्रेम नहीं है, धन को महत्व क्या दिया जाता है, इंसान से प्रेम नहीं किया जाता है, धन से, मकान से, गाड़ी से, घोड़े से प्रेम किया जाता है, तो इंसान का प्रेम कम हो जाता है और घर बर्बाद हो जाता है, घर टूटने में समय नहीं लगता है। प्रेम कैसे सूखता है? प्रेम के अभाव में कैसे घर खंडर होता है? जब पहली पहली बार किसी घर में, किसी घर में शादी होती है किसी युवक और युवती का, तो उस घर का प्रेम देखिएगा। जब पहली पहली बार कोई घर में आती है बहू, तो लंबी लंबी वार्ताएं होती है। किसमें वार्ताएं होती है? सास और बहू में लंबी लंबी वार्ताएं। 8 बज गया, 9 बज गया, 10 बज गया, 11 बज गया रात, लंबी लंबी वार्ताएं, हंस हंस के एक दूसरे के चेहरे पे मुस्कान है। बहू बड़े प्यार से माँ करके सम्मान कर रही है, उधर से सासू माँ बड़े प्यार से सम्मान से बेटी करके सम्मान कर रही है। घर में अच्छी वार्ताएं चल रही है। प्रेम है ना, प्रेम है। आपस में देरान और जेठान में देरान और जेठान का रिश्ता नहीं है, वहां पर बड़े सम्मान के साथ में देरान अपने जेठान को कहती है दीदी शब्द का पुकार करती है। प्रेम है तब, लेकिन प्रेम धीरे धीरे सूखता जाता है। प्रेम है तो आपस में पति और पत्नी में वार्ताएं होती है, 9 10 11 12 बज जाता है रात, वार्ताएं लंबी चलती है। प्रेम है तब, लेकिन प्रेम सूखना शुरू हो गया। अब क्या हो रहा है? सास ने कुछ कहा, बहू ने एक वाक्य में उत्तर दिया, देरान ने कुछ कहा, जेठान ने कुछ कहा, एक वाक्य में उत्तर, और धीरे धीरे प्रेम सूखना शुरू हो गया। तो धीरे धीरे जो घर के बहू है वो जब भी पति देव आते थे तो पहले कहते थे, बड़े प्यार और सम्मान के साथ कहते थे, ए जी माँ ये कह रही थी ऐसे ऐसे करने का है, कैसे किया जाए, बड़े सम्मान के साथ। लेकिन प्रेम सूखना शुरू होता है तब कहते हैं, ए जी सासू माँ ऐसे कह रही थी। फिर धीरे धीरे क्या कहते हैं, ए जी तुम्हारे माँ ऐसे कह रही थी। प्रेम सूखता चला गया, प्रेम सूखता चला गया। अब प्रेम सास से सूख गया, देरान और जेठान से भी प्रेम सूखता चला गया। पहले बड़े सम्मान के साथ में घर के छोटी बहू बड़े सम्मान के साथ में कहती थी, दीदी क्या ये सब्जी बना ले क्या? अब तो पूछने की बात ही खत्म, मैं ही बनाती हूँ, वो तो बनाती ही नहीं, मैं ही सब घर के काम करती हूँ, वो तो करती ही नहीं। प्रेम सूखना शुरू हो गया। पहले कभी-कभी जेठान भी ब-, अपनी छोटी, अपनी छोटी देरानी का काम मंग करके कर लिया करती थी, कभी पता नहीं चलता था घर में कौन बहू भोजन बना रही है, घर में पता नहीं चलता था। घर की सफाई हो जाती थी, कौन भोजन बनाए, कौन सफाई किए, कौन क्या किए, पता नहीं चलता था। प्रेम था तब तक, प्रेम सूखना शुरू हो गया। तब प्रेम सूखना शुरू हो गया। तब सासू माँ से तुम्हारी माँ से सासू माँ से सासू माँ, माँ सासू माँ, माँ से सासू माँ और सासू माँ से तुम्हारी माँ। और जो घर में जेठानी देरानी आपस में बहन और दीदी की तरह रहती थी, वार्ताएं कम हो गई और बहन और दीदी खत्म हो गई, धीरे धीरे वार्ताएं कम। अब और प्रेम सूखता चला गया तो पति और पत्नी में वार्ताएं कम होना शुरू हो जाती है। पति और पत्नी में वार्ताएं कम शुरू हो गई और धीरे धीरे घर टूट करके बिखरता चला जाता है। आपस में पति और पत्नी में वार्ताएं कम, बच्चे को संस्कार गलत मिलना शुरू हो जाता है। धीरे धीरे पति और पत्नी में इतनी वार्ताएं कम होती है और कुछ घरों में तो वार्ताएं ही बंद हो जाती है। एक घर की बात बताऊं मैं, पति और पत्नी में प्रेम कम हो गया। प्रेम निस्वार्थ होता है, प्रेम में स्वार्थ नहीं होता है। लोग कहते हैं, लोग कहते हैं जिससे प्रेम करते हैं उससे चाहते हैं, जिससे प्रेम करते हैं उससे कोई कुछ नहीं चाहते हैं। प्रेम का सबसे अच्छा परिभाषा ये होगा। लोग जिनसे प्रेम करते हैं उनसे कुछ नहीं चाहते, बस उसकी खुशी चाहते हैं और उसकी खुशी के लिए सब कुछ त्याग करने के लिए तैयार रहता है। लेकिन लोग क्या कहते हैं, मैं उनसे प्रेम करता हूँ, क्या मेरे लिए वो इतना नहीं कर सकते? जहाँ इच्छा और जहाँ चाहना और जहाँ इच्छा और चाहना है वहाँ प्रेम नहीं है। आप प्रेम नहीं कर रहे हैं, सिर्फ स्वार्थ और लोभ में पड़े हैं। अब देखिए, पति और पत्नी में प्रेम कम हो गया तो एक और घर, एक घर में हुआ क्या, वार्ताएं बंद हो गई, वार्ताएं बंद हो गई, बातें नहीं होती है। अब बातें बंद हो गई, पति और पत्नी में प्रेम कम हो गया तो, और धीरे धीरे पति को जो जरूरत पड़ता अपनी पत्नी को पत्र लिख-, लिखता और पत्नी को जो जरूरत पड़ती, जो भी जरूरत पड़ती अपने पति को पत्र लिखता, ए जी ये सामान ला देना। पति को कुछ जरूरत पड़ता वो भी पत्र लिखता। एक दिन की बात है, पति देव को सुबह सुबह का 5 बजे ट्रेन पकड़ना था, 5 बजे ट्रेन पकड़ना था। अब वार्ताएं तो होती नहीं, अपने पत्नी को कैसे कहे कि तुम मुझे 5 बजे उठा, 4 बजे उठा देना, 5 बजे ट्रेन पकड़नी है। उन्होंने किया क्या, बिस्तर में जाते समय कागज और कलम लिया, कागज और कलम लिया और अपने पत्नी को पत्र लिखता है सोते समय, ए जी सुबह के मुझे 4 बजे उठा देना, मुझे सुबह के 5 बजे ट्रेन पकड़ना है। पत्र लिखता है, अपने पत्नी के बिस्तर पर रख देता है तकिए के पास और सो जाता है। उनकी पत्नी आती है, देखती है सोते समय मेरे पति देव देवता पत्र लिखे हैं कि ए जी सुबह के मुझे 4 बजे उठा देना, 5 बजे मुझे ट्रेन पकड़ना है। सुबह के 4 बजते ही, 4 बजते ही उनकी पत्नी उठती है और अपने पति को क्या उठाती है ना, वो कलम और कागज उठाती है और कलम और कागज उठा करके लिखती है, ए जी सुबह के 4 बज गए हैं, तुम उठ जाओ, और अपने पति देव के बिस्तर पर रख देती है। जो सुबह के रोज 7 बजे उठने वाला पति देव है, प्रेम कम हुआ, प्रेम के अभाव में घर कैसे बर्बाद हो रहा है देखिए।
सुबह के सात बजे उठने वाला व्यक्ति है, वो कहाँ से चार पाँच बजे उठे, पत्र के समझ में आएगा नहीं। सात बजे सो करके उठता है, देखता है सुबह सात बज गया है, बड़बड़ बड़बड़ शुरू करता है। मूर्ख है, पागल है, उन्होंने उठाया नहीं, इतना भी समझदारी नहीं, मेरी नौकरी का सवाल है, जिंदगी का सवाल है, जिंदगी को तो पहले से तबाह करके रखे हो। ऐसे लौट करके बड़बड़ बड़बड़ करता है, लौट करके देखता है तो लिखा पड़ा है जी सुबह के चार बज गए हैं, तुम उठ जाओ। प्रेम सूखने पर यही होगा। प्रेम सूखने पर घर में सामंजस्य नहीं होगा। प्रेम सूखने पर एक दूसरे से वार्ताएं नहीं होगी। प्रेम सूखने पर एक दूसरे से सलाह नहीं होगा। प्रेम सूखने पर माँ बाप को सम्मान नहीं दिया जाएगा। प्रेम सूखने पर बेटों को प्यार नहीं दिया जाएगा, बेटियों को प्यार नहीं दिया जाएगा। प्रेम सूखने पर भाई और भाई सम्मान नहीं मिलेंगे। प्रेम सूखने पर देरान और जेठान में सम्मान नहीं होगा। वह घर बंजर बन जाएगा, वह घर खंडहर बन जाएगा, उस घर में कोई विकास नहीं हो सकता। जिस घर में प्रेम का अभाव हो उस घर में ना धन का विकास होगा, ना बच्चे का विकास होगा, ना संस्कार का विकास होगा, वह घर में सिर्फ विनाश ही विनाश होगा। ये प्रेम सूखने का परिभाषा बताया मैं। ये परिभाषा नहीं, जीवन में जो घटनाएं घट रही है, जो हर घर में आए दिन हो रहा है, आज हर घर में माँ बाप अपने ही बच्चे से प्यार के का-, प्यार के लिए, सम्मान के लिए तरस जा रहे हैं। आज अपने ही बच्चे से लोग प्रेम नहीं कर पा रहे हैं। अपने ही भाई और भाई कटी दुश्मन बने हुए हैं। अपने ही देरान जेठान खून के रिश्ते एक दूसरे का खून के प्यासे बने हैं। प्रेम के अभाव में, प्रेम के अभाव में प्रेम करना सीखिए। ये प्रेम सूखने का बात बताया, प्रेम को कैसे सींचना है। इसलिए मैं कहा आप सब बहुत कंजूस है प्रेम के मामले में। प्रेम के मामले में इतना कंजूस मत बनिए। ये प्रेम को एक ऐसा धन है, इसको जितना बांटो उतना ही विकसित होता चला जाता है, उतना ही फैलता चला जाता है। ये प्रेम रूपी धन मीराबाई ने गाया है, पायो जी पायो मैंने, मैंने तो राम रतन धन पायो, प्रेम रतन धन पायो। प्रेम वो राम रतन धन पायो। उन्होंने अपने भगवान के इस, इस पूजा में अपने रात और दिन एक कर दिया, प्रेम में लग गए, प्रेममय जीवन बन गया। प्रेम कैसे सुखता, सुख, सुख गए ना, प्रेम सुखने का कारण बताया आपने, करना नहीं जाना। अब प्रेम को सींचना कैसे है? आप सबके घर में प्रेम सूख गया हो, जैसे किसी पेड़ में पानी सूख जाता है तो पेड़ में पानी सूख जाने पर पेड़ मुरझा जाता है, तो उसको फिर से नया विकसित करने के लिए उसमें खाद और पानी डालना पड़ता है। फिर से उसको नया, उनको शंका, उसको नया कहना चाहिए, नए नए पत्ते, कोमल पत्ते आए, नए विकास करे वो पेड़ पौधे, उसके लिए नया खाद नया ढंग से उसमें डालना पड़ता है, पानी डालना पड़ता है। यदि आपके घर में प्रेम सूख गया हो तो यहाँ से ले जाना प्रेम रूपी खाद और सींचने का प्रयास करना। प्रेम रूपी खाद मैं आज सबके बीच में बेच रहा हूँ। आज जो लेना चाहे ले लेना, नहीं लेना चाहे यहीं छोड़ करके चले जाना। लोगे तो आपका फायदा है, इसमें पैसा नहीं लगता है। लोगों तो आपके जीवन में शांति बने रहेगी, आपके बच्चे आपसे प्रेम करेंगे। इस प्रेम रूपी धन को आप खरीद करके जाओगे, अपने जीवन में बसा लोगे तो आपके बच्चे, आपके नाती, आपके पोते, आपके माँ बाप, आपके पड़ोसी, आपके देरान जेठान, आपके भाई आपको सम्मान करेंगे, आपका घर खुशहाल जिंदगी हो जाएगा। प्रेम को कैसे सींचा जाता है? प्रेम को कैसे सींचा जाता है? कभी-कभी आपके घर में वार्ताएं कम हो गई, मैंने बताया पति और पत्नी में वार्ताएं कम हो गई। जिस घर में पति और पत्नी में वार्ताएं नहीं होती, ध्यान से सुन लेना, सूत्र है, काम आएगा। जिस घर में आपस में देरान जेठान में वार्ताएं कम होगी, प्रेम सूख गया हो तो सींचने का तरीका जान लेना, सास बहू में प्रेम सूख गया हो तो सींचने का तरीका जान लेना, आपका घर घर बन जाएगा। प्रेम को सींचना सीखिए आप। लेकिन प्रेम को सींचने के लिए बहुत बड़ी कुर्बानी चाहिए। प्रेम को सींचने के लिए अहंकार का समर्पण चाहिए। सबसे मूल चीज ये है। हर आदमी के पास अहंकार भरा है, सब आदमी के पास में गर्मी भरा है। मैं ये हूँ, ये हूँ, मैं अच्छा भोजन बना लेता हूँ, मैं इतना धन कमा लेता हूँ, मेरा इतना बड़ा मकान है, मैं इतना पढ़ा लिखा हूँ, मेरे इतने बच्चे हैं, इतने इतने नौकरी है, इतना शिक्षा है, इतना स-, इतना सैलरी है। ये सब अपने अपने अहंकार में। कोई चरित्र का, कोई चित्र का अहंकार कर रहे हैं, कोई धन का अहंकार कर रहे हैं, कोई मैं बहुत सुंदर दिखता हूँ इसका अहंकार कर रहे हैं, कोई मेरे पास बहुत अच्छे अच्छे गाड़ी घोड़े हैं उसका अहंकार कर रहे हैं। जीवन में सारे अहंकार काम नहीं आएगा। प्रेम को यदि समर्पित, यदि जीवन में अहंकार का समर्पण कर देंगे तब प्रेम स्थापित होगा। अहंकार और प्रेम एक जगह नहीं हो सकता। कोई यहाँ पर, कोई यहाँ पर चाहे किसी कमरे में बहुत अंधेरा हो और चाहे कि मैं अंधेला को भी रखूं और प्रकाश भी ला दूं, क्या संभव है? जहां अंधेला होगा वहां प्रकाश नहीं होगा, और जहां प्रकाश होगा वहां अंधेला नहीं होगा, दोनों संभव नहीं है। ठीक वैसे ही जीवन में यदि कोई चाहे कि मैं प्रेम भी रखूं और अहंकार भी करूं तो इस इम्पॉसिबल, संभव नहीं है। अहंकार का त्याग करना होगा। अब प्रेम कैसे करना है? कभी-कभी आपको लगता है आप शिक्षा और संस्कारी व्यक्ति है, शिक्षा और संस्कार घर की बेटी है, आपके माँ-बाप आपको अच्छा सम्मान दिए हैं, आपके माँ-बाप अच्छा आपको शिक्षा और संस्कार दिए हैं, आप अच्छे घर की बेटी है, किसी के घर के बहू बनी है, आप संस्कारी घर की बेटी है, अच्छे पढ़े लिखे हैं, कॉलेज किए हैं, डिग्री है, मेरिट लिस्ट में आप, आपका नंबर आता था, आप बहुत अच्छी पढ़ाई है, आप अच्छे घर के हैं, अच्छे घर के बहू है, तो आप अहंकार को त्याग दीजिए। कभी-कभी आपकी गलती ना होते हुए भी आप अपने छोटी बहू से झुक करके बात कर लीजिए, आपका घर घर बन जाएगा। कभी आपकी गलती नहीं है, घर के छोटी छोटी बहू है, आपकी गलती नहीं है, पर भी आपकी बड़ी बहन आपसे बात नहीं करती है, आपका कर्तव्य बनता है आप प्रेम को सींचना शुरू कर दीजिए। आपकी गलती नहीं है पर भी आप अपने से झुक जाइए, अपने से प्रेम से दीदी करके बात कर लीजिए। कभी आपकी गलती नहीं, आपकी सासू माँ आपसे बात नहीं कर रही है, आप प्रेम को सींचना सीख जाइए, अपने से माँ करके झुक जाइए, बात करना सीख जाइए, आप प्रेम को सींचना सीखिए। सद-, किसी संत ने कहा है, झुकता वही है जिसमें जान होती है, अकड़ना तो मुर्दों की पहचान होती है। जो भी ये पाँच छः फुट का शरीर लेकर के खड़े हैं ना, अहंकार लेकर के, कुछ भी काम आने वाला नहीं है, कुछ भी काम आने वाला नहीं है। हमेशा अहंकारी आदमी टूट करके बिखर जाता है, कोई काम नहीं आता है। इसलिए कहते हैं संत, झुकता वही है जिसमें जान होती है, उकड़ना तो मुर्दों की पहचान होती है। अकड़िए मत। आप अपने को लेबल लगाते हैं कि हम कबीरपंथी परिवार से आए हैं, हमारे माँ बाप ने अच्छा संस्कार और अच्छे शिक्षा दिया है। कौन, यदि आप अच्छे शिक्षा और संस्कार आपके माँ बाप दिए हैं और किसी के घर के बहू हैं आप, आपका कर्तव्य बनता है, आपकी गलती नहीं है। और आपके प्रेम और मीठे शब्दों से आपका घर का सामंजस्य और रिश्ते मजबूत बनते हैं। कभी कभी झुक जाइए, अपनी गलती ना होते हुए भी आप झुक करके अपनी छोटी बहन को, अपनी, अपने से देरानी को, अपने से जेठानी को सम्मान कर लीजिए। और मैं आप लोगों से निवेदन करना चाहूँगा, कभी कभी आप घर के बड़ी बहू है, आपकी छोटी बहू नहीं समझ पा रही है, आपसे बात नहीं कर पा रही है, आप घर की बड़ी बहू है, आप घर के मुखिया होती है, आपका घर है, घर को संचालित करना आपका काम है, घर को संचालित करना आपका काम है, घर को सामंजस्य बिठा करके रखना, आप घर की मुखिया होती है। आप बड़ी है तो आपके पास बड़प्पन होना चाहिए, आप घर के मुखिया होती है। कभी-कभी आपकी गलती ना होने पर भी आप झुक करके अपने, अपने देरान से झुक करके बात कर लीजिए, आपका घर घर बन जाएगा। प्रेम को ऐसा सींचा जाता है। प्रेम को सींचने के लिए अहंकार का समर्पण चाहिए। कोई हिरसाल हृदय होता है, जो व्यक्तित्व के धनी होते हैं, जो अपने बच्चों से प्यार करना जानते हैं, जो अपने माँ-बाप से प्यार करना जानते हैं, जो अपने परिवार से प्यार करना चाहते हैं, जो जीवन को जीना जानते हैं, वो व्यक्ति प्रेम करना जानता है। बाकी तो सब रूखा सूखा, बस जीवन को जीते नहीं, जीवन को रगड़ते हैं। बस कैसे जीते हैं, बस ऐसी ही जिंदगी। जीवन में कोई रौनकता नहीं, जीवन में कोई चमक नहीं, जीवन में कोई कहना चाहिए चेहरे पे मुस्कान नहीं, बस उदासी उदासी, मरे मरे और एक दूसरे के लिए गाल फुलाए फुलाए कब तक जिएंगे, कब तक जिएंगे गाल फुलाए फुलाए।
मैं आप सबसे निवेदन करना चाहूंगा, ये छोटी सी नन्ही सी प्यारी सी मुन्नी सी जिंदगी है, प्रेम करना सीख जाइए, प्रेम करना सीख जाइए। बस यहां से प्रेम का सूत्र लेकर के जाइए, प्रेम का सूत्र। प्रेम मैंने पहले ही कहा ये कर्मों से होता है, डिग्रियां काम नहीं करेगी। कोई कहे कि मैं मेरे पास में इतनी डिग्री है, इतना शिक्षा है, इतनी नौकरी है, इतनी सैलरी है, इतने गाड़ी हैं, इतने घोड़े हैं, कोई काम नहीं करेगा, कोई काम नहीं करेगा। यदि आपको प्रेम करना नहीं आता है तो कोई काम नहीं करेगा, आपका प्रेम धरा रह जाएगा। एक जगह एक जगह एक व्यक्ति आया बाहर से, और बाहर से आकर के अपने पत्नी से कहता है, अपने पत्नी से कहता है, ए जी मुझे भोजन दे दो, भूख लगी है। बोलिए सदगुरुदेव की जय। किस लिए बुलाया समझ गए होंगे। एक व्यक्ति आया बाहर से और अपने पत्नी से कहता है, जी मुझे भोजन दे दो। उनकी पत्नी कहती है, ए जी मैं तुमसे बहुत प्रेम करती हूं। वो व्यक्ति दोबारा फिर कहता है, ए जी मुझे भोजन दे दो। उनकी पत्नी फिर से कहती है, ए जी मैं तुमसे बहुत प्रेम करती हूं। वो व्यक्ति तिबारा कहता है, ए जी मुझे भोजन दे दो। उनकी पत्नी तिबारा बोलती है, ए जी मैं तुमसे बहुत प्रेम करती हूँ। उनके पति देव गुस्सा आ जाते हैं, ये कहते हैं, उनके पति देव कहते हैं, तुम्हारे प्रेम को मारो गोली, मुझे भोजन दो। वो व्यक्ति गुस्सा जाता है और बोलता है, तुम्हारे प्रेम को मारो गोली, मुझे भोजन दो। उनकी पत्नी किचन में जाती है और किचन में जाती है और थाली में भोजन परोसती है, परोस करके अपने पति देव के पास ला करके भोजन पटक देती है, लो करो भोजन। अब क्या भोजन में मजा आएगा? अब क्या भोजन में मजा आएगा? प्रेम नहीं है, भोजन वही है, थाली वही है, डाइनिंग टेबल वही है, वही चावल है, वही दाल है, वही व्यक्ति है, वही हाथ है, वही समय है, वही शक्ति है, लेकिन प्रेम नहीं है। ला करके पत्नी पटक देती है। मैं कह रहा था प्रेम से जीना सीखिए। मैंने शुरू में ही कहा कि कुछ मीठे, कुछ कड़वे, कुछ तीखे, कुछ संहार, कुछ सौहार, कुछ बातें होगी। प्रेम करना सीखिए। वो सौभाग्यशाली व्यक्ति है जो अपने माँ-बाप से प्रेम करते हैं। वो सौभाग्यशाली व्यक्ति है जो अपने बच्चे से प्रेम करते हैं।
मैं एक चीज बताऊं आपको, किसी माँ के कोख से बच्चा पैदा हो जाने मात्र से कोई माँ नहीं होती है। आप लोग मत सोचिएगा कि हम माँ हैं और कोई ये ना सोचे कि हम पिता हैं। किसी माँ के कोख में बच्चा आ जाने मात्र से कोई माँ नहीं हो जाती और कोई पिता नहीं हो जाते और कोई दादी और दादा नहीं हो जाते। जब तक किसी माँ के अंदर मातृत्व भाव पैदा ना हो तब तक कोई माँ नहीं होती है, और जब तक किसी पिता के अंदर पितृत्व भाव पैदा ना हो तब तक कोई पिता नहीं होता है। मातृत्व भाव क्या है और पितृत्व भाव क्या है? विशाल हृदय चाहिए। माँ वो होती है जो अपने बच्चे को जीना सिखाती है। माँ वो होती है जो अपने बच्चे को अपने ही पैरों पर खड़ा होना सिखाती है और अपने जीवन में स्वावलंबी बनाती है, स्वावलंबी बनाती है। पिता वो होता है जो जीवन के अंतिम ऊंचाई तक उसको चलने का राह बताता है। पिता वो होता है जो हर कठिनाइयों से, हर विषम परिस्थितियों से उनको उबरने का तरीका बताता है और अपने जीवन को मांझता है, अपने जीवन को सजाता है, अपने जीवन को संवारता है, साथ साथ आने वाले उस पित-, उस बच्चे के जीवन को संवारता है। माँ वो होती है जो अपने बच्चे को जीवन में छल छद्म नहीं सिखाती है। माँ वो होती है जो अपने बच्चे को सही ज्ञान देती है। माँ वो होती है जो बच्चे को कर्मकांड और पाखंड से बचा करके रखती है। माँ वो होती है जो अपने बच्चों से तो प्रेम करती है, लेकिन साथ साथ जितना प्रेम अपने बच्चे से करती है उतना ही प्रेम अपने देरान और जेठान के बच्चे से प्रेम करती है, वो माँ होती है। अब अपने आप से पूछिए कितने लोग माँ हैं। माँ की कसौटी बहुत कड़ी कसौटी है। जितना प्रेम अपने बच्चे से करती है वो माँ, उतना ही प्रेम अपने देरान और जेठान के बच्चे से प्रेम करती है, वो माँ होती है। पिता वो होता है जो बच्चे को प्रेम इतना देता है, सम्मान इतना देता है, जो जीवन में कटुता नहीं सिखाता, जो भी जीवन में कलर गलत चीज़ों का सेवन नहीं करता और खुद साफ स्वच्छ जीवन जीता है, दाग रहित जीवन जीता है और बच्चे को भी वो मंजिल तक पहुंचने का तरीका बताता है। इसलिए मैंने कहा कि मातृत्व भाव पैदा होना चाहिए। वही उसी के अंदर मातृत्व भाव पैदा होता है जो हर बच्चे को अपने बच्चे के रूप में देखती है। ये प्रकृति का नियम है, कुछ धन के बंटवारे होते हैं, लेकिन प्रेम किसी के लिए कम नहीं होना चाहिए। प्रेम में धन नहीं आता है, प्रेम में धन नहीं आता है। यदि कोई गरीब आदमी है, पहनने के लिए कपड़ा नहीं है, माँ का विशाल हृदय है, अगर उसके पास शक्ति है, ठंडी से ठुकुर ठुठुर रहा है बच्चा, तो उसके पास शक्ति है तो खरीद करके कपड़ा उड़ा देता है, चादर उड़ा देता है। माँ वो होती है। आज तो अपने ही घर में खंडित करते चले जाते हैं।
अपने ही घर को कब्रिस्तान बनाते चले जाते हैं, अपने ही घर में दीवारें खड़े करते चले जाते हैं। तुम उसके कमरे में मत जाना, तुम अपने बड़े मम्मी के कमरे में मत जाना, उनका सामान मत छूना, उनके यहाँ भोजन मत करना। क्यों अपने बच्चे को गलत चीज सिखाते हैं? किसी का सामान नहीं छूना ये अच्छी बात है, लेकिन उनके यहाँ भोजन मत करना। कुछ माँ ऐसे होती है, वो भी कहती है कि उनके बच्चों से बात मत करना, उन लोगों से बात मत करना। क्यों बच्चे को गलत दिशा की ओर ले जा रहे हैं? मैं संस्कार के विषय पर कल चर्चा करूंगा। संस्कार पर मेरे लगभग लगभग मैं ज़्यादा बोलता हूँ और संस्कार पर कम से कम मेरा सौ प्रवचन होगा जो संस्कार पर है। संस्कार पर ज़्यादा बोलता हूँ। मूल चीज़ तो संस्कार है और आप सब बैठे हैं और संस्कार के जड़ पर बैठे हैं। क्यों कह रहा हूँ? आप सब किसके लिए जीते हैं? सिर्फ सिर्फ बच्चों के लिए जीते हैं, सिर्फ बच्चों के लिए जीते हैं। और बच्चे को सिर्फ धन देते गए और संस्कार नहीं देते गए तो आपका धन कुछ दिन में मिट्टी पलीत कर देगा वो बच्चा, अगर संस्कार नहीं दिए तो। धन धन नहीं रहेगा, वो शराब और कबाब में तब्दील हो जाएगा। धन धन नहीं रहेगा, कब्रिस्तान बन जाएगा वहां पर, यदि आपने संस्कार नहीं दिया तो। मूल चीज है संस्कार। आप बुढ़ापे के लिए धन इकट्ठा करते हैं, वो बहुत महत्वपूर्ण चीज नहीं है। बुढ़ापे के लिए महत्वपूर्ण चीज है बच्चे के अंदर एक ऐसा बैंक बैलेंस बच्चे को दीजिए, संस्कार रूपी बैंक बैलेंस। आपके बुढ़ापे की लाठी है बच्चे, आपके बुढ़ापे की लाठी है बच्चे। यदि बच्चे को जीना सिखा दिया, बच्चे को सतमार्ग बता दिया, तो आपके बच्चे आपके बुढ़ापे में हर वक्त, हर समय, हर घड़ी आपके चरणों के सामने, आपके सामने रहेंगे, आपके आंखों के सामने रहेंगे, हर वक्त आपके साथ देंगे। इसलिए बच्चों को संस्कार दीजिए, बच्चे को कमज़ोर मत बनाइए। मैं पहले ही कहा, आप कबीरपंथी, यदि कोई सच्चा कबीरपंथी है वो अपने बच्चे को कमज़ोर नहीं बनाता है। सच्चे कबीरपंथी अपने परवरिश पर भरोसा रखता है। सच्चे कबीरपंथी, मैंने पहले ही कहा, वो KABIR साहब को जानता हो या ना जानता हो, अपने परवरिश पर भरोसा रखता है, अपने कर्मों पर भरोसा रखता है। वो पूजा और पाठ पर भरोसा नहीं, अपने मन की शुद्धता पर भरोसा रखता है। सच्चे कबीरपंथी पाखंड और कर्मकांड से बच करके रहता है। सच्चे कबीरपंथी अपने बच्चे को काला धागा पर धा, धागा पर विश्वास नहीं करता। वो जिस माँ बाप को अपने परवरिश पर भरोसा नहीं होता, वो माँ बाप अपने बच्चे को काला धागा बांधते हैं, क्योंकि उनको विश्वास नहीं है अपने परवरिश पर। सही बात है ना?
उनको अपने परवरिश पर विश्वास नहीं है, उनको ताबीज पर विश्वास है। गले में ताबीज बांध देगा। बच्चे को इतना कमजोर क्यों बना रहे हैं आप लोग? क्या आपको अपने परवरिश पर भरोसा नहीं है? आप बच्चे को इतना कर्मकांड में क्यों उलझा रहे हैं? आप बच्चे को गले में ताबीज पहना दिए, काला धा-, प-, पैर में काला धागा बांध दिया, बच्चे ना कभी बुखार होगा, ना सर्दी, ना जुकाम, ना कभी एक्सीडेंट, ना किसी की मृत्यु होगी उस घर में। अब यही तो है ना, आप अपने कर्मों पर भरोसा। KABIR पंथ का ज्ञान इतना साफ ज्ञान है, कर्म कांड नहीं है। इसलिए मैं कहा कर्म कांड कर इतना प्रहार दिया है सदगुरु कबीर साहेब। सदगुरु कबीर साहब खड़े शब्दों में कहते हैं, पहरे जनेऊ जो ब्राह्मण होना, मेहरी क्या पहराया, वो तो जन्म की सुदृढ़ पर से ये पांडे तुम क्यों खाया। जब सदगुरु कबीर साहब हुए उस समय आज से 625 वर्ष पूर्व सदगुरु कबीर साहब ब्राह्मणों की बस्ती में कहते हैं, सदगुरु कबीर साहब ज़्यादातर वाराणसी के आसपास ज़्यादा रहे हैं और वहाँ पूरा ब्राह्मणों को वर्चस्व चलता था, ब्राह्मणों को डंका पीटा जाता था। वहाँ कहते हैं ब्राह्मणों जनेऊ पहनते हैं, जनेऊ मतलब यहाँ से ऐसे गले धागे में पहनते हैं, उसको जनेऊ कहा जाता है। अपने ब्रा-, अपने ब्राह्मणों से प्रश्न करते हैं, तुम कहते हैं कि हम ब्राह्मण हैं, पह जनेऊ पहन करके अपने आप को ब्राह्मण कहते हो, पहरे जनेऊ जो ब्राह्मण होना, मेरी मतलब पत्नी, अपने पत्नी को कौन सा जनेऊ पहना है? अपने पत्नी को लोग जनेऊ नहीं पहनाते हैं। अपने पत्नी को तुमने जनेऊ पहनाया नहीं तो तुम कैसे ब्राह्मण हो गए? वो तो जन्म की सुदृढ़ हो गई। तुमने जनेऊ पहन के अपने आप को साफ सुथरा बना लिया जनेऊ मात्र से, और तुम्हारी पत्नी तो जनेऊ पहना नहीं, वो तो जन्म के सुदृढ़ हो गई, जन्म से शूद्र है। उनके पर से उनके भोजन बनाए तुमने कैसे खा दिया पाड़े? पंडितों से प्रश्न करते हैं। सदगुरु कबीर साहब डरे नहीं, एकदम साफ शब्दों में कहे, और यहां तक भी कहे KABIR पंथी हम जैसे साधुओं के लिए कहे हैं, टोपी पहिरे माला पहिरे छाप तिलक अनुमाना साखी शब्दे गावत बोले आत्म खबर ही न जाना। इतना डंके की चोट में कहते हैं, टोपी पहन लिए, माला पहन लिए, छाप तिलक तिलक लगा लिए, लंबा चोटी रख लिए, सफेद वस्त्र धारण कर लिए, आत्मा का ज्ञान नहीं, आत्म खबरी नहीं जाना। कोई साधु नहीं हो सकता आत्मज्ञान नहीं तब तक। हमारे गुरुदेव जी हुए हैं सदगुरु श्री अभिलाष साहेब जी, कुछ लोग जानते होंगे, जिन्होंने KABIR पंथ में बीजक, सदगुरु कबीर के बीजक, उस पर उन्होंने व्याख्या किया। पूरे विश्व में, पूरे विश्व में आज तक वैसे व्याख्या न छपा है, और आगे कोई छाप दे तो अलग बात है, आज तक वैसे व्याख्या नहीं छपा है। बीजक का व्याख्या इतना विस्तृत और कम से कम वो 20 संस्करण 20 बार छप चुका है KABIR PARAKH SANSTHAN pryagraj उत्तर प्रदेश ALLAHABAD से।
अभी बाईसवां संस्करण चल रहा है उसका, दो खंड में है। उन्होंने इतना साफ साफ सदगुरु कबीर के व्यापक परिचय उन्होंने दिया PARAKH सिद्धांत का। PARAKH सिद्धांत शब्द लेते, PARAKH सिद्धांत नाम सुनते ही कुछ लोगों को एलर्जी हो जाती है। मैं क्षमा चाहता हूं, PARAKH सिद्धांत किसी का चलाया नहीं है ये। हम जैसे हम लोग अपने कुछ पारखी कहते हैं, पारखी संत, कि हम पारखी है। पारखी जीव का स्वरूप है। PARAKH सिद्धांत सदगुरु कबीर की देन है, कोई चलाया नहीं है इसको। और आप सब बैठे भी पारखी हैं, लेकिन अध्यात्म और साधना की बात आती है तो वे पारखी बन जाते हैं। क्यों पारखी हैं कह रहा हूं? जब आप एक हंडा लेते हैं तो ठोक करके बजा करके घड़ा लेते हैं ना, घड़ा दस रुपया का घड़ा लेते हैं तो उसको ठोकते हैं, बजाते हैं, कहीं लीकेज तो नहीं है, कहीं खराब तो नहीं है। दस रुपये के घड़ा को बड़ा सोच विचार करके ठोक करके बजा करके लेते हैं। और कहीं सोने की दुकान में चले गए तो उसको इतना परखते हैं कहीं नकली ना हो, कहीं नकली ना हो। कितने पारखी हैं आप लोग। इसलिए सदगुरु कबीर साहब ने कहा PARAKH तो जीव का स्वरूप है। मैं अपने बात पर आऊं, आप अपने बच्चों से प्रेम करना सीखिए। यदि आज अपने बच्चों को प्रेम करेंगे, बच्चों को संस्कार अच्छा देंगे, तो आने वाले पीढ़ी संस्कारी होगा और माँ-बाप को सम्मान मिलेगा। इस पर कल चर्चा करेंगे। आज इतना ही कहकर अपने वाणी को विराम देते हैं।